गुड इवनिंग स्टूडेंट, तो आज हम फिर से हाजिर हैं आपके लिए डेली क्विज के 50 क्वेश्चनों के साथ, जिसमें आज आज जिसमें आपको डेली 50 क्वेश्चन मिलेंगे और उनका पूरा सॉल्यूशन दिया जाएगा। तो आज का क्विज स्टार्ट करते हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दें और चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्विज को। देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का क्या है। Which one of the following sequence is being used in a combination of seed treatment? कौन सा सीक्वेंस है जो सीड ट्रीटमेंट में हम लोग अपनाते हैं? इसमें कौन सा आंसर सही है? आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। क्या ए नंबर सही है, राइजोबियम, फंजीसाइड एंड इंसेक्टिसाइड? सबसे पहले किस कल्चर का हम लोग प्रयोग करते हैं? राइजोबियम का प्रयोग करते हैं या फंजीसाइड का करते हैं या इंसेक्टिसाइड का करते हैं? नंबर बी पे कौन सा ऑप्शन है? राइजोबियम है, इंसेक्टिसाइड है या फंजीसाइड है? नंबर सी पे कौन सा है? फंजीसाइड है, इंसेक्टिसाइड है या फिर राइजोबियम है? और नंबर डी पे क्या है? इंसेक्टिसाइड है, राइजोबियम है या फंजीसाइड है? तो इसमें से कौन सा सीक्वेंस सही है? तो इसका आंसर है सी नंबर। सबसे पहले हम लोग अगर सीड ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो सबसे पहले हम लोग फंजीसाइड का प्रयोग करते हैं, उसके बाद में इंसेक्टिसाइड का प्रयोग किया जाता है, फिर लास्ट में हम लोग क्या करते हैं, राइजोबियम कल्चर का प्रयोग करते हैं सीड ट्रीटमेंट के लिए। तो इसमें सी नंबर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं कौन सा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is a characteristic of strip rust of wheat? कौन सा करेक्टर जो है स्ट्रिप रस्ट ऑफ व्हीट के हैं? तो सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि स्ट्रिप रस्ट क्या होता है। स्ट्रिप रस्ट होता क्या है? तो स्ट्रिप रस्ट होता है जिसको हम लोग कहते हैं येलो रस्ट। स्ट्रिप रस्ट को हम लोग कहते हैं येलो रस्ट। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? स्ट्रिप रस्ट है पक्सीनिया स्ट्रीफॉर्मिस। स्ट्रिप है तो स्ट्रीफॉर्मिस हो जाएगा। तो इसमें कौन सा सही होगा आंसर आप लोग जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स करके। क्या brown in long ruptured pustules on stem and leaf sheath या फिर येलो स्मॉल? जब आपने देख लिया स्ट्रिप रस्ट को हम लोग येलो रस्ट भी कहते हैं तो ये वाला बी नंबर इसका सही आंसर होगा। और इसी के साथ हम तीनों रस्ट आपको साथ में बताए दिए रहे हैं। सबसे पहले आता है स्टेम रस्ट। स्टेम रस्ट हम किसको कहते हैं? स्टेम रस्ट कहा जाता है ब्लैक रस्ट को। स्टेम रस्ट किसको कहते हैं हम लोग? ब्लैक रस्ट को। ब्लैक रस्ट का दूसरा नाम है स्टेम रस्ट, जिसका साइंटिफिक साइंटिफिक नेम क्या है, कॉजल ऑर्गेनिज्म क्या है, जिसका कॉजल ऑर्गेनिज्म है पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटसाई। पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रिटसाई जिसको हम लोग स्टेम रस्ट कहते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें स्टेम पे ऑरेंज कलर के धब्बे पड़ जाते हैं स्टेम पे, इसीलिए इसको स्टेम रस्ट कहते हैं। दूसरा क्या है, दूसरा है आपका लीफ रस्ट, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, ब्राउन रस्ट। लीफ रस्ट को ही हम लोग ब्राउन रस्ट के, के नाम से जानते हैं। इसका ना साइंटिफिक नेम क्या है, लीफ लीफ रस्ट का आप लोग जल्दी से बता दें कमेंट बॉक्स में, लीफ रस्ट का साइंटिफिक नेम क्या है, पक्सीनिया रिकोंडाटा। लीफ रस्ट का साइंटिफिक नेम क्या है, पक्सीनिया रिकोंडाटा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को देखते हैं कौन सा है, तो इसका कौन सा सही है, इसका बी नंबर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं आगे चल के। Consider the following pairs of crops and varieties and select the pair which is not correctly match. कौन सा इसमें जो पेयर है करेक्टली मैच नहीं है, क्या आप लोग बताएंगे? बार्ले की, बार्ले का, बार्ले की जो कल्टीवेटर वैरायटी है क्लिपर है, सही है कि नहीं सही है? जो बार्ले की कल्टीवेटर वैरायटी है क्लिपर, ये बिल्कुल सही है, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। कॉटन की जो सुजाता वैरायटी है क्या ये सही है? जी हाँ, ये कॉटन, कॉटन की सुजाता वैरायटी होती है। नंबर तीन क्या है? काउपी। काउपी की पूसा फागुनी वैरायटी है, तो ये भी आपका सही है। जो इसका, इसका जो सही आंसर होगा ग्रीन ग्राम होगा, क्योंकि उपास जो 120 है ये किसकी वैरायटी है? ग्रीन ग्राम की ना होके ये पिजन पी की है, पिजन पी की वैरायटी है, पिजन पी की वैरायटी है उपास 120। ये सब अर्ली मैच्योरिंग वैरायटी है, बहुत जल्दी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते कौन सा है, आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहेंगे। Which one of the follow, which of the following is the ideal temperature range for tillering stage in wheat? Ideal temperature range कितनी होनी चाहिए टिलरिंग स्टेज पे व्हीट के लिए? तो इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। क्या इसका ए नंबर सही होगा 10 से 15 डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर बी नंबर सही होगा 16 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर सी नंबर सही होगा 20 से 23 डिग्री सेंटीग्रेड, या फिर डी नंबर सही होगा। जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर बी नंबर है, 16 से 20 डिग्री सेंटीग्रेड टिलरिंग स्टेज के लिए बेस्ट रहता है टेम्परेचर व्हीट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The element which does not enter the permanent organic combination in plant. कौन सा एलिमेंट होता है जो परमानेंट, परमानेंट इंटर नहीं होता है, परमानेंट अवेलेबल नहीं होता है प्लांट के लिए? कम, इसमें से आप लोग बताएंगे क्या नाइट्रोजन है, या फिर फास्फोरस है, या फिर मैग्नीशियम है, या फिर पोटेशियम है। जो परमानेंट सॉल्यूशन के लिए ऑर्गेनिक कॉम्बिनेशन में कौन सा होता है? इसका डी नंबर सही, एकदम सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The plateau of the title, the plateau with little growth rate and continuing accumulation of nutrient element in the plant can be, can be defined as. कौन सा प्लेटू है जो लिटिल ग्रोथ रेट बढ़ाएगा, कंटिन्यू करेगा एक्यूमुलेशन ऑफ न्यूट्रिएंट एलिमेंट के लिए? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे। क्या इसका सीवियर डिफिशियंसी सही होगा रेंज, या फिर टॉक्सिक रेंज सही होगा, या फिर मॉडरेट डिफिशियंसी रेंज सही होगा, या फिर सफिसी सफिशियनरी रेंज सही होगा। तो इसका सही आंसर है डी नंबर, सफिशियनरी रेंज इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। The major organic cementing agent in soil aggregate formation, कौन सा मेजर जो ऑर्गेनिक सीमेंटिंग एजेंट होता है? क्या लिपिड इसका सही आंसर है या फिर बी नंबर सही है, प्रोटीन? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहेंगे। इसका सही आंसर कौन सा होगा? क्या फिर पॉलीसेकेराइड्स है या फिर ऑर्गेनिक एसिड है? तो इसका सही आंसर हम बताते हैं, इसका सही आंसर सी नंबर होगा, पॉलीसेकेराइड्स, जो मेजर ऑर्गेनिक सीमेंटिंग एजेंट में काम करता है सॉइल एग्रीगेट फॉर्मेशन के टाइम पे। नेक्स्ट हम बात करते हैं, देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। Tetrazolium test is used for used to determine determine tetrazolium test का किस जो टेट्राजोलियम टेस्ट होता है किस लिए प्रयोग किया जाता है? इसका सही आंसर क्या होगा? सही आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए जल्दी से। क्या सीड प्योरिटी के लिए टेट्राजोलियम टेस्ट का उपयोग किया जाता है, या फिर सीड जर्मिनेशन के लिए टेट्राजोलियम टेस्ट का उपयोग किया जाता है, या फिर सीड वेबिलिटी के लिए, या फिर सीड क्वालिटी के लिए? तो इसका सही आंसर क्या होगा? जो टेट्राजोलियम टेस्ट होता है ये किसके लिए यूज किया जाता है? ये सीड वेबिलिटी चेक करने के लिए किया जाता है। इसका सही आंसर सी नंबर होगा। चलिए ठीक, आगे बताते हैं कौन सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? How much quantity of true potato seed is required for one hectare planting. जो ट्रू पोटैटो सीड कितनी क्वांटिटी में चाहिए होता है वन हेक्टेयर प्लांटिंग के लिए पोटैटो का, ट्रू पोटैटो सीड? तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? जल्दी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। क्या हंड्रेड ग्राम सही होगा, या फिर दो सौ ग्राम, या फिर तीन सौ ग्राम, या फिर चार सौ ग्राम? तो इसका जो सही आंसर होगा, ट्रू पोटैटो सीड कितना ज़रूरत पड़ता है हमें एक हेक्टेयर के लिए, सौ ग्राम इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। The largest producer of moth bean in India, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन मॉथ बीन का इंडिया में किस स्टेट में होता है? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन मॉथ बीन का कहाँ पे होता है? क्या राजस्थान में होता है, या पंजाब में, या फिर एमपी में, या फिर उत्तर प्रदेश में? इसका सही आंसर कौन सा होगा? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं। इसका सही आंसर क्या होगा? राजस्थान में। जो मॉथ बीन का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कहाँ माना जाता, कहाँ होता है? राजस्थान में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। The seed rate of sesamum, इसको आप जब आप लोग जल्दी से बताइए सीड रेट ऑफ सिसमम कितना होता है, कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइए। The seed rate of sesamum, एक से दो किलोग्राम होता है, दो से तीन किलोग्राम होता है या तीन से चार किलोग्राम होता है? आप लोग जल्दी से बताइए, ए नंबर सही है, बी नंबर सही है, सी नंबर या डी नंबर? तो इसका जो सही आंसर है वो डी नंबर है। सिसमम की सीड रेट कितनी एक हेक्टेयर में यूज होती है? तीन से चार किलोग्राम। सिसमम मतलब तिल, तिल का सीड रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। The highest production of mustard in India is the state of, कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा मस्टर्ड का प्रोडक्शन होता है, किस स्टेट में? क्या गुजरात में होता है सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन, या यूपी में, या फिर पंजाब में, या फिर राजस्थान में? इसका सही आंसर जल्दी से आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में। इसका सही आंसर क्या होगा? सबसे ज़्यादा मस्टर्ड का प्रोडक्शन कौन से स्टेट में होता है? राजस्थान में सबसे ज़्यादा मस्टर्ड का प्रोडक्शन होता है। इसका डी नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है देखते हैं। The fruit of rape seed is and mustard is also known as, जो फ्रूट होता है मस्टर्ड और रेप सीड का, उसको हम लोग क्या कहते हैं? क्या हम लोग पॉड कहते हैं, या फिर ग्रेन कहते हैं, या फिर सिलिकुआ कहते हैं, या फिर कैरियोप्सिस कहते हैं? इसका सही आंसर आप लोग जल्दी से बताइए क्या होता है। रेपसूट, रेपसीड एंड मस्टर्ड का फ्रूट को क्या कहते हैं हम लोग? तो रेपसीड और मस्टर्ड के फ्रूट को हम लोग सिलिकुआ कहते हैं। इसका सी नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है बात करते हैं, देखते क्या है। The inherent capacity of soil to supply plant nutrient in adequate amount and suitable proportion is called. जो इनहेरेंट कैपेसिटी होती है सॉयल की, जो सप्लाई क्या करती है प्लांट न्यूट्रिएंट, इसका कौन सा आंसर सही होगा? तो इसका कौन सा आंसर सही होगा? जो इनहेरेंट कैपेसिटी होती है इसका, ये सॉयल की होती है, ये सॉयल फर्टिलिटी को मेज़र करती है। जो सॉयल प्रोडक्टिविटी होती है इसके साथ में सॉयल फर्टिलिटी मतलब आपकी सॉयल फर्टाइल तो है लेकिन प्रोडक्शन नहीं दे रही है, क्या वहाँ का आपका जहाँ पे सॉयल फर्टाइल, फर्टाइल है क्या वहाँ का मौसम सही है? तो जो सॉयल प्रोडक्टिव होगी वहाँ पे सॉयल फर्टिलिटी तो होगी हुई, लेकिन वहाँ का जो इन्वायरमेंट होगा वो भी मायने रखता है। तो जो, जो जिस सॉयल का इन्वायरमेंट और वहाँ की न्यूट्रिएंट कैपेसिटी दोनों होगी तो उसको हम लोग सॉयल प्रोडक्ट, प्रोडक्टिविटी के नाम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। The criteria of essentiality of nutrient in plant was given by, किसने दिया था the criteria of essentiality of nutrient? कौन से साइंटिस्ट थे? डीजे निकोलस या फिर अर्नार एंड स्टाउट या फिर जे एस कनवार या फिर राजेंद्र प्रसाद? किसने दिया था criteria of essentiality of nutrient? तो इसका सही आंसर क्या होगा? Arnold and Stout, B number बिल्कुल सही आंसर होगा इसका। अर्नार एंड स्टाउट ने दिया था criteria of essentiality of nutrient in plant was given by. Next question क्या है? पोटैटो इज ए, पोटैटो क्या है?
ए नंबर मॉडिफाइड स्टेम है, या फिर मॉडिफाइड रूट है, या फिर मॉडिफाइड लीफ है, या फिर मॉडिफाइड फ्लावर है। इसका सही आंसर कौन सा होगा जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। जो पोटैटो क्या होता है, पोटैटो इसका सही आंसर क्या है, पोटैटो जो होता है मॉडिफाइड स्टेम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं, इसका ए नंबर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the method of irrigation employed where surface is undulating. कौन सा मेथड हम लोग प्रयोग करेंगे अंडुलेटिंग सॉइल में। अंडुलेटिंग सॉइल का क्या मतलब होता है, जहाँ की जहाँ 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 की मृदा का सरफेस ऊंचा नीचा हो, तो वहाँ पे हम लोग कौन सा मेथड का प्रयोग करेंगे इरिगेशन के लिए। क्या फ्लड इरिगेशन वहाँ पे अच्छा रहेगा, या फिर स्प्रिंकलर इरिगेशन, या फिर ड्रिप इरिगेशन, या फिर सब सरफेस इरिगेशन। तो इसका सही आंसर क्या होगा, स्प्रिंकलर इरिगेशन इसका सही आंसर होगा। इसका सही आंसर स्प्रिंकलर इरिगेशन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बात करते हैं, देखते हैं कौन सा है। The depth of sowing of bajra is, जो बाजरा का सीड होता है कितनी गहराई पे हमें बुआई करनी चाहिए, जो बात कौन सा आंसर सही होगा आप लोग जल्दी लोग आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। क्या ए नंबर एक से दो सेंटीमीटर सही है, क्या दो तीन से चार नंबर सही, तीन से चार सेंटीमीटर गहराई पे होना चाहिए, या फिर चार से पाँच सेंटीमीटर, या फिर पाँच से छः सेंटीमीटर। तो इसका जो सही आंसर है बाजरे का जो जो डेप्थ ऑफ सोइंग होता है ए नंबर सही है, एक से दो सेंटीमीटर गहराई पे हम लोग बाजरा की बुआई की, की जाती है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है, which is generally used for correcting soil acidity. Soil acidity में कौन सा कौन सी चीज़ का प्रयोग किया जाता है सुधारने के लिए। सॉइल अगर एसिडिक सॉइल है तो क्या जिप्सम आयरन का प्रयोग किया जाता है, या फिर लाइम का प्रयोग किया जाता है, या फिर आयरन पायराइट का प्रयोग किया जाता है, या फिर दोनों का प्रयोग किया जाता है। जो आप लोगों को हम बताते हैं, जो एसिडिक सॉइल है उसके लिए हम लोग बुझे हुए चूने का प्रयोग करते हैं, लाइम का। इसका बी नंबर बिल्कुल सही होगा। और जिप्सम और पायराइट का प्रयोग किसके लिए करते हैं हम लोग, सेलाइन अल्कलाइन मृदा को सुधारने के लिए जिप्सम और पायराइट का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं, the main objective of growing a catch crop is to. जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बता आंसर देते रहेंगे। The main objective of growing a catch crop, मुख्य उद्देश्य क्या रहता है कैच क्रॉप लगाने का। इसका ए नंबर देखिए कौन सा है, add more residue to the soil, क्या ये सही होगा? Prevent cracking of soil, cracking को रोकने के लिए हम लोग करते हैं, या फिर सप्रेस वीड्स, वीड को हम लोग बढ़ाने के लिए करते हैं, सप्रेस मतलब, या फिर get an additional income without further investment. इसका कौन सा सही होगा? इसका डी नंबर बिल्कुल सही होगा, get additional income without further investment, क्योंकि जो कैच क्रॉप होती है हम लोग क्या करते हैं, एडिशनल इनकम को बढ़ाने के लिए करते हैं, कोई भी इन्वेस्ट किए बिना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। Biuret content in urea should not exceed according to fertiliser control order 1957। इसका कौन सा आंसर सही होगा? क्या एक परसेंट इसके लिए है जो बायूरेट कंटेंट होता है, क्या डेढ़ परसेंट है या फिर दो परसेंट या फिर ढाई परसेंट? इसका कौन सा आंसर सही होगा जल्दी से आप लोग बताइए। जो बायूरेट कंटेंट होता है यूरिया में उसका इसका सही आंसर क्या होगा? वन पॉइंट फाइव, डेढ़ प्रतिशत इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Bund former is used for making, bund former used for making, इसका कौन सा सही होगा? फर्रो होगा या फिर रिजेस होगा, रिजेस एंड बंड्स होगा, या फिर सॉयल स्मूथ होगा, या फिर ऑल ऑफ these होगा। जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, इसका कौन सा आंसर सही होगा? तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? रिज एंड बंड्स इसका सही आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन है देखते हैं। The force of attraction binds the molecules of the same kind. कौन सा फोर्स लगता है जब सेम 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 तरीके के मॉलिक्यूल्स होते हैं, कौन सा फोर्स लगता है? से एक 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 आप लोग चीज़ जान लीजिए, जब सेम काइंड्स के मॉलिक्यूल होते हैं तो उनके बीच में कौन सा बल काम करता है? उनके बीच में कोहेजन बल काम करता है। इसका सी आंसर बिल्कुल सही होगा। और जो अगर यहाँ पे लिखा होता कि डिफरेंट काइंड ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे तो वहाँ पे कौन सा बल काम करेगा? वहाँ पे एहेजन बल काम करता है। तो इसका कौन सा सही होगा? इसका सी नंबर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? The upper limit of the soil moisture available for the plant growth is, upper moist upper limit of the soil moisture, जो सॉयल मॉइस्चर जो प्लांट के लिए ग्रोथ के लिए अवेलेबल होती है वो कौन सी लिमिट होती है? परमानेंट विल्टिंग पॉइंट फिफ्टीन बार होता है, या फिर फील्ड कैपेसिटी होती है, या फिर हाइड्रोस्कोपिक कोफिशिएंट होता है, फिर रिपोमेट्रिक सक्शन होता है। इसका कौन सा नंबर सही होगा? आप आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए इसका कौन सा सही होगा। इसका जो होगा फील्ड कैपेसिटी, ये इसका बी नंबर बिल्कुल सही होगा, जिसका क्या, क्या रेंज रहती है? एक से तीन बार से ऊपर का इसका जो रीजन होता है वहाँ पे होता है सबसे ज़्यादा मॉइस्चर, प्लांटों के लिए मॉइस्चर यही अवेलेबल कराता है, इसी जोन में सबसे ज़्यादा मॉइस्चर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? A device for measuring percolation and leaching loss from a column of soil under controlled condition is known as. कौन सा हम लोग परकोलेशन में कौन सा इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग करते हैं जिसमें परकोलेशन लॉस और लीचिंग लॉस का मेजरमेंट किया जाता है? तो इसका कौन सा आंसर सही होगा आप लोग जल्दी आंसर बताइए। इन्फिल्ट्रेशन इनफिल्ट्रोमीटर यूज होगा, इवेपोरीमीटर यूज होगा, या फिर इसका या फिर साइक्रोमीटर यूज होगा, या फिर लाइसीमीटर यूज होगा। तो इसका सही आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। जो हम लोग परकोलेशन और लीचिंग लॉस को जिसके लिए हम लोग मेज़र करते हैं उसके लिए हम लोग लाइसीमीटर का प्रयोग करते हैं। इसका डी नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। A calibrated device for measuring the flow of water in open conduit is known as a. जो कौन सा हम प्रयोग करते हैं जो मेज़र करने के लिए कौन सा डिवाइस का प्रयोग किया जाता है जो open open flow of water, जो ओपन में बाहर में जो वाटर का फ्लो हो रहा है, बह रहा है, उसके लिए किस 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 लॉ का यूज करते हैं हम लोग, किस नोच का प्रयोग किया जाता है मेज़र करने के लिए जो ओपन फ्लो ऑफ वाटर बह रहा है उस, उसको मेज़र करने के लिए। क्या वी नोच इसका सही आंसर है, या फिर वाटर मीटर है, या फिर पार्शियल फ्लूम है, या फिर नन ऑफ these है। तो आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए इसका कौन सा आंसर नंबर सही है। तो इसका जो पार्शियल फ्लूम बी नंबर है वो बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट कौन सा क्वेश्चन है देखते हैं। The instrument use for measuring depth of water table is known as. जो वाटर की गहराई के लिए हम लोग किस किस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं, क्या लाइसीमीटर का यूज किया जाता है, या फिर ओडोमीटर का यूज किया जाता है, या फिर इवेपोरीमीटर का यूज किया जाता है, या फिर पिज्जोमीटर का यूज किया जाता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप लोग आंसर बताइए। जो इंस्ट्रूमेंट होता है ये मेजरिंग किसके लिए, डेप्थ ऑफ वाटर टेबल जो होता है, इसका डी सी नंबर बिल्कुल सही है, पिज्जोमीटर का उपयोग किया जाता है डेप्थ ऑफ वाटर टेबल निकालने के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं seed rate of hybrid maize कौन सा होगा, जो इस seed rate of hybrid maize. तो आप लोगों को हम बता देते हैं जो हाइब्रिड मेज के लिए होता है वो 20 से 25 किलोग्राम पर हेक्टेयर होता है। सीड रेट होता है जो 20 से 25 किलोग्राम होता है। और जो देसी मेज के लिए होता है वो 16 से 18 किलोग्राम। देसी मेज के लिए कितना होता है आप लोग नोट कर लीजिए, देसी मेज के लिए कितना होता है, 16 से 18 किलोग्राम होता है। और जो हम लोग कंपोजिट मेज के लिए खरीफ के लिए यूज करते हैं वो कितना होता है, उसके लिए हम लोग 15 से 20 किलोग्राम यूज करते हैं कंपोजिट मेज के लिए 1 हेक्टेयर के लिए सीड रेट। और ट्रांसप्लांटिंग के लिए हम लोग कितना यूज करते हैं, 20 किलोग्राम। और फॉडर पर्पज़ के लिए हम हम लोग कितना यूज करते हैं, फॉडर पर्पज़ के लिए हम लोग यूज करते हैं 20 से 45 किलोग्राम या फिर पचास, चालीस से पैंतालीस, पचास किलोग्राम फॉडर पर्पज़ के लिए हम लोग यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है, botanical name of ragi. Botanical name of ragi जल्दी से बताइए क्या होता है बॉटनिकल नेम ऑफ रागी। रागी को क्या बोलते हैं हम लोग, इसको हम लोग फिंगर मिलेट भी बोलते हैं, मंडुआ भी बोलते हैं, इसका दूसरा नाम है रागी का। जल्दी से आप लोग बताइए। तो हम लोग तब तक हम लोग चर्चा कर लेते हैं कि इसमें बाकी चीज़ें, बाकी कौन कौन से हैं, क्या इसका नाम है। पेनिकम मिलेनिकम, इसको क्या हम लोग बोलते हैं? पेनिकम मिलेनिकम क्या होता है? जो पेनिकम मिलेनिकम होता है इसको हम लोग चीना बोलते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं प्रोशो मिलेट। पेनिकम मिलेनिकम क्या होता है? चीना, इसको लोग हम बोलते हैं प्रोशो मिलेट। तो ये तो हमारा सही आंसर नहीं है, इसको हम लोग बोलते हैं प्रोशो मिलेट। प्रोशो मिलेट चीना होता है, इसका नाम है पेनिकम मिलेनिकम। जो होता है इकाइनोक्लोआ फ्रूमेंटिएसिया, जो इकाइनोक्लोआ फ्रूमेंटिएसा होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं सावा या फिर बार्न यार्ड मिलेट, सावा बोलते हैं या फिर बार्न यार्ड मिलेट बोलते हैं। तो फिर कौन सा बचा? रागी। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा? इलोसाइन कोरेकाना। इसका सही आंसर कौन सा होगा? इलोसाइन कोरेकाना, ए नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The most serious pest of Bengal gram. जो चना होता है उसका सीरियस पेस्ट कौन सा है? पॉड बोरर है, कट वार्म है, या फिर एफिड है, या फिर नन ऑफ these है। इसका कौन सा सही होगा? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। इसका जो सही आंसर होगा पॉड। चने का मोस्ट मोस्ट सीरियस डिजीज जो होता है, पेस्ट जो होता है, जो सबसे सीरियस पेस्ट कौन सा लगता है चने में? पॉड बोरर लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। The oil and protein content of groundnut. तो आप लोगों को एक चीज़ तो पता होगी, सबसे ज़्यादा प्रोटीन कंटेंट किस में पाया जाता है? सबसे ज़्यादा सोयाबीन में प्रोटीन कंटेंट पाया जाता है। सोयाबीन कितना प्रोटीन पाया जाता है? 42% प्रोटीन पाया जाता है सोयाबीन में, इससे अधिक किसी में प्रोटीन नहीं पाया जाता है। तो आप लोग देख लीजिए प्रोटीन ग्राउंडनट में सबसे पूछा है कि ऑयल एंड प्रोटीन, तो ऑयल एंड प्रोटीन पूछा है इसमें, तो आप लोग देख लीजिए कौन सा सही होगा इसका। इसमें इसमें देखिए प्रोटीन की मात्रा कितनी दी है, 45, तो ये वाला ऑप्शन बिल्कुल कट जाता है। इसमें कितना दिया है, 50 से 60, लेकिन ऑयल जो परसेंटेज होता है वो कितना होता है, 45% ऑयल पाया जाता है, twenty two twenty six percent कितना, 26% प्रोटीन कंटेंट होता है। तो इसका सी नंबर बिल्कुल सही होगा, सी नंबर इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the rising rising of crop with the least tillage operation is called. जिसमें सबसे कम टिलेज किया जाए कौन सा ऑपरेशन कहलाता है? क्या जीरो टिलेज कहते हैं, क्या मिनिमम टिलेज कहते हैं, या फिर नो नो टिलेज कहते हैं, या फिर हैवी टिलेज कहते हैं? इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। इसका हम लोग क्या कहते हैं, इसका सही आंसर मिनिमम टिलेज, जो लीस्ट टिलेज होता है, कम से कम टिलेज किसमें किया जाता है, इसको हम लोग दूसरा नाम क्या कहते हैं, मिनिमम टिलेज के नाम से जानते हैं। इसका बी नंबर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं, which for which type of fertilizer India is fully dependent on import. कौन सा फर्टिलाइजर है जो हम लोग पूर्णतया बाहर से आयात करते हैं?
क्या नाइट्रोजन फर्टिलाइज़र है, क्या फास्फोरस फर्टिलाइज़र है, क्या पोटेशियम फर्टिलाइज़र है? कौन सा ऐसा फर्टिलाइज़र है जो पूरी तरह हम लोग बाहर से ही मंगवाते हैं, आयात करते हैं, पूरी तरह इंडिया में बिल्कुल भी इसका उत्पादन नहीं होता? तो इसका सही आंसर क्या होगा? पोटेशिक फर्टिलाइज़र जितने भी होते हैं सब सारे फर्टिलाइज़र का हम लोग आयात करते हैं, इंडिया में इसका बिल्कुल भी जीरो परसेंट प्रोडक्शन होता है। तो इसका सी नंबर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। National agriculture policy aim the growth rate of, national agriculture policy growth rate of, जो आप लोग अभी आप लोग पढ़े होंगे, जो 2020-21 की ग्रोथ रेट थी Agriculture की कितनी थी? 3.4 थी। लेकिन हम लोग जो एम निकालते हैं इसमें क्या पूछा है, एम कितना रखते हैं, कितना रखते हैं, तो क्या ढाई से अधिक एम रखते हैं हम लोग, या फिर तीन से अधिक एम रखते हैं, या फिर चार से अधिक एम रखते हैं, या फिर पाँच से अधिक एम रखते हैं? जो इसका सही आंसर क्या होगा, चार से। हम लोग हर साल जो रखते हैं एम, कि हम लोग रखते हैं एम कि चार प्रतिशत से अधिक हम लोग Agriculture पॉलिसी में ग्रोथ रेट अपनी करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। Which is the leading state production state in production of groundnut. सबसे ज़्यादा ग्राउंड नट का प्रोडक्शन, सबसे ज़्यादा ग्राउंड नट प्रोडक्शन कहाँ पे होता है? क्या यूपी में होता है, या फिर राजस्थान में होता है, या फिर हरियाणा में होता है, या फिर गुजरात में होता है? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए क्या होगा इसका सही आंसर। जो सबसे ज़्यादा ग्राउंड नट प्रोडक्शन होता है वो कहाँ पे होता है? गुजरात में सबसे ज़्यादा ग्राउंड नट का प्रोडक्शन होता है। तो इसका सी नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा होता है, remote sensing help in study. जो रिमोट सेंसिंग होता है किसमें स्टडी में हेल्प करता, मदद करता है? क्या क्रॉप्ड एरिया निकालने में मदद करता है रिमोट सेंसिंग? क्या इसका बी नंबर सही है? सॉयल कैरेक्टर्स को पता करने में कर, कर रिमोट सेंसिंग काम करता है? क्या अंडरग्राउंड वाटर को पता लगाने में रिमोट सेंसिंग काम करता है, या फिर सभी को? इसका कौन सा आंसर सही होगा जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। इसका जो सही आंसर होगा, जो रिमोट सेंसिंग का काम होता है वो क्रॉप्ड एरिया का निकालने का काम करता है। इसका ए नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन क्या है। Sunflower act as indicator plant to diagnose the deficiency of. जो सनफ्लावर होता है कौन से न्यूट्रिएंट की डिफिशियंसी को दर्शाता है? तो इसका कौन सा सही होगा आप लोग जल्दी से आंसर बताइए कमेंट बॉक्स में। क्या बोरान इसका सही आंसर है, क्या आयरन इसका सही आंसर है, क्या नाइट्रोजन के लिए होता है, या फास्फोरस के लिए होता है? आप लोग जल्दी से आंसर बताइए। जो सनफ्लावर होता है किस किसके लिए इंडिकेटर प्लांट की तरह यूज किया जाता है? ये जो सनफ्लावर होता है ये बोरान के लिए, इसका ए नंबर बिल्कुल सही आंसर है। बोरान के लिए सनफ्लावर इंडिकेटर प्लांट के रूप में प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्या है, which of the following element is not considered as a fertilizer nutrient. कौन सा जो एलिमेंट है जो हम लोग फर्टिलाइजर में कंसीडर नहीं करते हैं? क्या कार्बन है, क्या नाइट्रोजन है, क्या सल्फर है, क्या जिंक है? आप लोग इसमें देख रहे होंगे नाइट्रोजन का हम लोग फर्टिलाइजर के रूप में प्रयोग करते हैं, सल्फर भी हम लोग फर्टिलाइजर में डालते हैं, जिंक भी हम लोग डालते हैं, लेकिन जो कार्बन होता है इसका हम लोग कहीं फर्टिलाइजर के रूप में नहीं करते, क्योंकि ये जो कार्बन होता है, सी एच ओ जो एलिमेंट होते हैं, ये क्या होते हैं, प्लांट के बेसिक स्ट्रक्चर को बनाते हैं। तो फिर बेसिक स्ट्रक्चर ही नहीं होगा तो फिर कोई मतलब ही नहीं रहा हम लोग फर्टिलाइजर का यूज, यूज करें। तो इसका जो ए नंबर होगा ये बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं, the type of germination in mung bean is known as. Mung bean का जर्मिनेशन क्या होता है? हाइपोजियल होता है, ए नंबर सही होगा। बी नंबर क्या इपीजियल होता है, या फिर हाइपो इपीजियल होता है, या फिर इपी हाइपोजियल होता है? इसका कौन सा सही होगा, इपीजियल होगा या फिर हाइपोजियल होगा? जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। जर्मिनेशन, मूंग बीन का जर्मिनेशन पूछ रहा है आप लोगों से। आप लोग इपीजियल के बारे में जानते हैं। इपीजियल में क्या होता है, इपीजियल में जो होते हैं बीज पत्र होते हैं वो मृदा के ऊपर निकल आते हैं। इसका मुख्य काम होता है कि मृदा के ऊपर निकल निकल आते हैं, जो इसका जो जड़ होता है ज़मीन के नीचे रहता है। इसका मुख्य काम को हो जाता है, इसमें जो क्या होता है, जो इसके बीज पत्र होते हैं क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस का काम करते हैं और फूड स्टोरेज का भी काम करते हैं मूंग बीन का। और जो हाइपोजियल होता है इसके क्या होते हैं, इसके बीज पत्र क्या होते हैं, जिसके जो बीज पत्र होते हैं मृदा के अंदर ही रहते हैं और इसमें जो क्या होता है, इसमें जो फूड स्टोरेज का काम करता है उसको हम लोग कहते हैं इंडोस्पर्म में इसका फूड स्टोरेज होता है। इंडोस्पर्म में जो हाइपोजियल सीड होते हैं उसको हम लोग उसका जो फूड होता है वो इंडोस्पर्म में स्टोर होता है। तो इसका सही आंसर कौन सा होगा जल्दी से आप बताइए। जो मूंग बीन होता है इसका इपीजियल सबसे सही आंसर है, ए नंबर। हाइपोजियल किस में होता है आप लोग बताइए जल्दी से कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है, bacteria responsible for nitrogen fixation in soybean. Soybean में कौन सा बैक्टीरिया रिस्पॉन्सिबल होता है नाइट्रोजन को फिक्सेशन करने के लिए? क्या राइजोबियम फैसियोलस होता है, या फिर राइजोबियम ग्लाइसिकम होता है, या फिर राइजोबियम जैपोनिकम होता है, या फिर राइजोबियम लेग्यूमिनोसोरम होता है? आप लोग इसका सही से आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में जल्दी से, कौन सा इसमें सही आंसर है? जो राइजोबियम जैपोनिकम होता है इसका सही आंसर है, रिस्पॉन्सिबल होता है सोयाबीन। ग्लाइसिमिक तो आप लोग इससे ये वाला लगा रहे होंगे, लेकिन ये गलत आंसर है, ये आपको बिल्कुल सटीक लग रहा होगा, लेकिन इसका सही आंसर क्या है, राइजोबियम जैपोनिकम जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन सोयाबीन के लिए। लेग्यूमिनोसोरम जो क्या होता है, पी वगैरह जितने भी लेग्यूम क्रॉप हैं सब में लेग्यूमिनोसोरम काम करता है। और जो फैसियोलस होता है किसमें आपका काम करता है, ये बरसीम के लिए नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है, Sesamum belong to the family. Sesamum जो तिल हो इसकी कौन सी फैमिली है? क्या चीनोपोडियसी फैमिली कुल का तिल है, या फिर इसकी पेपलियोनेसी फैमिली है, या फिर लेग्यूमिनोसी है, या फिर पेडालिएसी है? जल्दी से इसका कमेंट बॉक्स में आप लोग आंसर बताइए। जो सिसमम या तिल होता है इसकी जो फैमिली होती है उसको हम लोग पेडालिएसी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है, fluchloralin can be used for soybean as a. Soybean में फ्लूक्लोरालिन जो होता है किसके लिए यूज किया जाता है, कब यूज किया जाता है? प्री इमरजेंस, पोस्ट इमरजेंस या प्री प्लांट इनकॉर्पोरेशन या फिर नन ऑफ द दीज. कौन सा आंसर सही होगा जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। जो फ्लूक्लोरिन होता है वो सोयाबीन में कैसे यूज किया जाता है, इसका सही आंसर कौन सा होगा? प्री प्लांट इनकॉर्पोरेशन, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, topping of sunflower plant is beneficial. जो टॉपिंग ऑफ सनफ्लावर होता है किस ये इस किसके लिए बेनिफिशियल होता है? नंबर आप लोग देखिए ऑप्शन कौन कौन से दिए हैं। टू रिड्यूस लोडिंग, क्या उसके लिए क्या कहते हैं कि फसल गिरे ना आपकी, क्या फिर प्रमोट ब्रांचिंग एंड फ्लावरिंग के लिए करते हैं, या फिर रिड्यूस वाटर लॉस को रोकने के लिए करते हैं कि ऊपर का हम लोग टॉप को काट देते हैं, या फिर इसके सभी सही होंगे। आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। इसका जो सही आंसर क्या होगा, हम लोग किस लिए प्रयोग करते हैं टॉपिंग को, इसका सही आंसर बिल्कुल बी होगा, प्रमोट ब्रांचिंग एंड फ्लावरिंग। मुख्य काम क्या होता है, ब्रांचिंग और फ्लावरिंग को हम लोग प्रमोट करने के लिए सनफ्लावर में क्या करते हैं, टॉपिंग करते हैं, मतलब टॉप को कट कर देते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आगे देखते हैं। Delenting of cotton seed may be done with. जो कॉटन सीड में क्या करते हैं, जो कॉटन सीड से हम लोग क्या रेशा को अलग करते हैं तो किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है, जल्दी से आप बताइए। सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग किया जाता है, या फिर साइट्रिक एसिड का प्रयोग किया जाता है, या फिर नाइट्रिक एसिड का, या फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। जो हम लोग कॉटन में सीड से रेशे को अलग करते हैं तो कौन से केमिकल का प्रयोग किया जाता है, तो आप लोगों को हम बता दें कि इसके लिए H two S O four का प्रयोग किया जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड। इसका ए नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है। Optimum plant population one hectare for cotton has estimated as. Cotton के लिए हम लोग कितनी प्लांट पॉपुलेशन वन हेक्टेयर के लिए एस्टिमेट करते हैं, तो इसका कौन सा सही होगा, आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। क्या ए नंबर सही होगा, पच्चीस से पचास हज़ार प्लांट पर हेक्टेयर, या फिर बी नंबर सही होगा तीस से साठ हज़ार प्लांट पर हेक्टेयर, या फिर सी नंबर सही होगा पचास से अस्सी हज़ार प्लांट पर हेक्टेयर, या फिर डी नंबर सही होगा अस्सी से एक लाख प्लांट पर हेक्टेयर। जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा पचास से अस्सी हज़ार प्लांट पर हेक्टेयर की ज़रूरत पड़ती है, एस्टिमेट किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। The insect bollworm is commonly found on. The insect bollworm, insect bollworm आप लोग पढ़े होंगे, ये सबसे ज़्यादा किस में लगता है? जो इंसेक्ट बॉलवार्म है ये किस में लगता है? आप लोग नाम ही पढ़े होंगे, कॉटन बॉलवार्म कहते हैं। इसका सही आंसर कौन सा होगा? कॉटन बॉलवार्म। आप लोग लोगों को सोचने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, आप लोग पढ़ रखे होंगे। इसकी सी नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। Stomata closing can be induced by, कौन सा इसमें स्टोमेटा क्लोज करने के लिए यूज होता है? क्या कैवलिन यूज होता है, क्या लेंसीड ऑयल यूज होता है, या फिर टू फोर डी यूज होता है स्टोमेटा को बंद करने के लिए, जिससे क्या हो वाटर लॉस रुक सके, या फिर पीएमए होता है। जो आप लोगों को हम बता दें, जो जो कैओलिन होता है ये क्या करता है, आप लोगों को पिछले हम जो क्विज कराए थे उसमें उसमें बता चुके हैं। आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में तब तक आंसर दे दीजिए जब तक हम समझाते हैं आपको। कैओलिन जो हम हमारे पिछले जो आप लोग क्विज कराए थे उसमें कैओलिन को क्या बताए थे, कैओलिन जो होता है ये फिल्म फॉर्मिंग होता है, पत्ती के ऊपर क्या करता है फिल्म एक बना देता है, जिससे क्या होता है वाटर लॉस कम हो जाता है। और लेंसीड ऑयल ये तो बिल्कुल ही प्रयोग नहीं होता है वाटर लॉस रोकने में। टू फोर डी का इसका भी नहीं प्रयोग किया जाता है। पीएमए जो होता है फेरिल मर्क्यूरिक एसिड, इसका वाटर स्टोमेटा क्लोजिंग में प्रयोग किया जाता है। इसका डी नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। The most critical stage of maize from irrigation point of view. जो मेज में कौन सी स्टेज होती है जिसमें हम लोग सब सबसे ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है इरिगेशन की, कौन सी स्टेज होती है? क्या टेसलिंग स्टेज होती है, या फिर बूटिंग स्टेज होती है, या फिर डफ स्टेज होती है, या फिर सिल्किंग स्टेज होती है? कौन सा इसका आंसर सही होगा जल्दी से आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में, जल्दी से आप लोग बताइए जल्दी से इसका कौन सा सही आंसर होगा। टेसलिंग स्टेज पे सबसे ज़्यादा पानी की आवश्यकता पड़ती है इरिगेशन करने के लिए मेज क्रॉप के लिए, तो इसका बी नंबर बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट देखते कौन सा है question. Relationship between water and fertilizer, water and fertilizer as production factor in crop. Water fertilizer fertilizer का प्रोडक्शन के फैक्टर के अनुसार में कौन सा रिलेशनशिप अच्छा होगा? एडिटिव एडिटिव होगा इसका सही, क्या फिर सिनर्जेटिक सही होगा, या फिर एंटागोनिस्टिक सही होगा? जल्दी से आप लोग आंसर दीजिए इसका कौन सा नंबर सही होगा।
जल्दी से आप लोग बताइए इसका कौन सा नंबर सही होगा। इसका जो सही आंसर होगा वो सिनर्जेटिक होगा, बी नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं growing of coconut black pepper, growing of coconut black pepper and ginger simultaneously in the same field is called. क्या कहेंगे? आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। अगर एक ही एक ही एक ही फील्ड पे हम लोग क्या सेम फील्ड पे कितनी तीन क्रॉपें उगाते हैं, कोकोनट भी उगा रहे हैं और क्या उगा रहे हैं, ब्लैक पेपर भी उगा रहे हैं और जिंजर भी उगा रहे हैं। आप लोग देखिए कोकोनट जो होती है सबसे ज़्यादा हाइट की प्लांट जो होता है कोकोनट सबसे ऊंचाई पे होती है। फिर उसके बाद में क्या होता है, ब्लैक पेपर का प्लांट कैसा होता है, ये फैलने वाला होता है। और जो जिंजर क्या होता है, ये कंद फसल है। तो इसके लिए कौन सा सही होगा आप लोग जल्दी से बताइए आंसर, इसमें कौन सा सही होगा। क्या रिले क्रॉपिंग होगा? रिले क्रॉपिंग में क्या होता है, रिले क्रॉपिंग में तो एक फसल कटने के बाद में दूसरी जस्ट बिना टाइम दिए लेफ्ट किए रिले क्रॉपिंग होता है। इंटर क्रॉपिंग क्या होता है, दो फसलों की क्रॉपिंग की जाती है, तीन फसलों की क्रॉपिंग की जाती है, इंटर क्रॉप में कर दी जाती है। क्या क्या मल्टीपल क्रॉपिंग होगा? मल्टीपल क्रॉपिंग में क्या होता है, बहुत सारी क्रॉपिंग कर देते हैं हम लोग, बहुत सारे फसलों को मिला के बो देते हैं एक, एक, एक रेशियो में। क्या मल्टी स्टोर क्रॉपिंग होगा? इसका सही आंसर कौन सा होगा? मल्टी स्टोर क्रॉपिंग, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं, हमने आपको पहले ही बताया कि जो कोकोनट होता है, फिर उसके उसके बाद में ब्लैक पेपर की का पौधा आता है, फिर उसके बाद में नीचे ही सबसे नीचे क्या होता है, सबसे छोटा जिंजर का प्लांट होता है। तो इसके लिए डी नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए ठीक है, तो आज के लिए बस इतने ही क्वेश्चन। कल फिर आप आपको हम लोगों को आप लोगों को हम मिलेंगे पचास क्वेश्चन के साथ में। धन्यवाद। इसी के साथ अगर आप लोग हमारा हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। कल आप आप लोगों को हम फिर से मिलेंगे पचास क्वेश्चन लेकर और उनका पूरा एनालिसिस करेंगे और आप लोगों से क्वेश्चन।